हेलो एवरिवन आज मैं आपसे कुछ टिप्स शेयर करने वाली हूँ यकीन मानिया आपको एक रुपे भी खर्च नहीं करना पड़ेगा एक भी टिप्स बेकार नहीं जाएगा सारे की सारे टिप्स आपके बहुत कामाने वाले हैं और बिल्कुल जीरो कॉस्ट हैक्स हैं तो अब टैनी डिले लेट्स बिगेंदा वीडियो देखिए कुछ दिनों पहले मैंने बाहर से फूड ओर्डर किया था और मुझे फूड के साथ मिले थे यह कंटेनर तो यह कंटेनर मुझे इतने अच्छे लगे ना कि मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं इन्हें कुछ नकुछ organize करने के लिए use करूंगी आप भी अगर बाहर से food order करते हैं और आपके पास भी ऐसे container हैं तो आप भी इनको utilize करें घर के समान को रखने के लिए मैंने इन तीनों boxes को use किया है तो एक box में मैं kitchen towel रख रही हूँ दूसरे box में मैंने mask रखे हैं और तीसरे box में मैं banki रख रही हूँ ऐसे ही आप भी इस तरह के boxes को use कर सकते हैं जैसे कि mask, jewelry, makeup का समान, poly bags रखने के लिए हैना ये 0 rupees में best organization hacks क्या आपके पास भी बहुत सारी bangles ऐसी हैं जो आप नहीं पहनते हैं तो आप भी अपनी bangles को kitchen में use कर सकते हैं as a organizer इस bangles के साथ की सारी bangles तूट गई थी तो इसको मैंने use किया towel hang करने के लिए आप कोई भी bangles kitchen या bathroom के towel hang करने के लिए use कर सकते हैं और आपको कोई भी towel organizer purchase करने की जरूरत नहीं पड़ेगी हमारे kitchen में जगे की कमी होने की वज़े से हम अपने walls पर इस तरह के hooks का use करते हैं और इस तरह के hooks को लगाते हैं ताकि हम यहां पर ज़्यादत ज़्यादा चीज़े hang कर सकें बट होता यह है कि एक हुक में हम बड़े मुश्किल से एक या दो चीज़े ही hang कर पाते हैं और अलग-अलग समान को use करने के लिए हमें बहुत सारे hook का use करना पड़ता है अब एक ही hook में तीन से चार चीज़ें कैसे hang कर सकते हैं आप इस तरह की रसी ले लीजे जो भी आपके पास available हो अलग-अलग size के cut कर लीजे जो भी समान आपको hang करना है उसमें बान दीजे मैंने तीनों में ये अलग-अलग रसी बान दिया है और तीनों की size अलग-अलग रखे हैं किसी को छोटा और किसी को बड़ा अब देखिए easily एक सारी चीज़ों को एक हुक में hang कर दिया है इंडियन food में सबसे ज़्यादा important है रोटी और इसको बनाने में हमारा सबसे ज़्यादा time जाता है तो जल्दी-जल्दी रोटी कैसे बना सकते हैं ये एक tip मैं आप लोगों को साथ आज share करूँगी normally हम single balls को लेकर के रोटी बनाने लगते हैं लेकिन अगर आपको जल्दी-जल्दी रोटी बनाना है तो आपको ये double-double balls लेनी पड़ेंगी और दोनों में थोड़ा-थोड़ा आटा लगा दीजे और दोनों के बीच में अच्छे से oil लगा दीजे तेल लगाने के बाद दोनों को चिपका लीजे यानि के mix कर दीजे और फिर इनको साथ में बेल लीजे आप आटा लगाएंगे बीच में oil लगाएंगे तो ये रोटी एक दूसरे में चिपकेगी नहीं जैसे हम नॉर्मल लोटी को बेलते हैं ठीक उसी तरह आपको इस रोटी में भी सूखा आटा लगा करके बेलना है इन दोनों रोटियों को सांथ में बेल लीजे फिर आप तवे पर डाल दीजे और फिर आपको रोटी को सेखना है जैसे आप नॉर्मल रोटी को सेखते हैं देखी मैंने तो इस पर oil लगा दिया है और पराठे की तरह बना लिया है क्योंकि मैं अपने बेटे के लिए इसे बना रही थी और उसे ऐसे ही अच्छा लगता है तो oil लगाना तो optional है आप चाहें तो लगा भी सकते हैं या नहीं भी दोनों साइट से आपको सेखना है जैसे ये दोनों साइट से सिखने लगेगी अपने आप ही ये सीप्रेट हो जाएगा और आप इनको सीप्रेट करके फिर दोनों को पलट करके सेख लीजे तो एक ही टाइम में आपने दो रोटी बेल ली और एक रोटी के टाइम में आपने दो दो रोटियां सांथ में बना ली हैना ये हैक सबसे अच्छा और इससे आपका बहुत सारा टाइम सेव होगा अब देख लेते हैं ये कद्धूकस जिसे कुछ लोग ग्रेटर भी कहते हैं इसको क्लीन करना है मुझे और इसमें धार भी दिलाना है इसको धार देना बहुत ह मुश्किल होता है क्योंकि बहुत दिन तक यूज़ करने के बाद इसका धार खतम हो जाता है तो अब हम जो करेंगे तो मैंने इसमें एक चमश टुमेटो सौज लगा दिया है और मैंने ले लिया है ऐलिमूनियम फाइल का एक छोटा सा टुकडा अब इस ऐलिमूनियम आगे पीछे अच्छे से रप करेंगे तब ये क्लीन हो जाएगा तो ये टिप्स ना बहुत ही असरदार है तो आप लोग इसे एक बार जरूर ट्राई करिएगा अब मैं आपको दिखा रही हो धो करके तो मैंने इसे प्लेन पानी से धो लिया है देखिए ये कितना क्लीन ह गया है और इसमें धार भी आचुका है अब देख लेते हैं नेक्स टिप तो देखिए ये नमक है तो नमक में भी मौईश्टर आजाता है जिससे की नमक गल जाता है या फिर पानी पानी नमक में आजाता है खास कर ये दिक्कतें बरसाथ के मौसम में ज Restaurses गल आती है तो इ if you enjoyed watching do press the like button and if you are watching for the first time consider subscribing and keep watching bye